आज की मिठाई ना बहुत ज़्यादा सुपर सॉफ्ट बनकर तैयार होने वाली है। इसके साथ ही आपको ना इसके लिए बहुत ज़्यादा सामानों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ों से बनकर तैयार होने वाली है। और देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी मिठाई लगती है खाने में। अब देखिए इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ये कटोरी लौकी लिया है। लौकी को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसके लिए जो आप लौकी ले रहे हैं वो आपको पका हुआ लौकी बिल्कुल नहीं लेना। इस मिठाई के लिए ना आपको कच्चा लौकी लेना है, जिस लौकी में बीज कच्चे होते हैं ना जो आसानी से टूट जाते हैं, इसके लिए ना बस उस तरह का लौकी ले लेना है। lauki ki mithaai बनाने से पहले ना लौकी में से एक्स्ट्रा पानी निचोड़ कर अलग कर लेना है, जिससे कि जो मिठाई है बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाए। अब ये देखिए मैंने इस लौकी का ना पानी निकाल दिया है। अब लो फ्लेम पे इस तरह से लौकी को पका लेना है जब तक कि जो लौकी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से पक ना जाए। लौकी को इस तरह से पकाते हुए ना बराबर चलाते रहना है, जिससे कि जो लौकी है नीचे तले पर लगे ना और अच्छे से सारी लौकी बहुत बढ़िया से पक पाए। ये देखिए जो लौकी है काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब देखिए जितनी मात्रा में मैंने लौकी ली थी ना उतनी ही मात्रा में मैंने चीनी ली है। तो एक कटोरी मैंने लौकी ली थी तो एक कटोरी मैंने चीनी ली है। तो आप जितना भी लौकी ले रहे हैं ना उसके हिसाब से आपको चीनी ले लेनी है, आप जितनी मात्रा में मिठाई को बना रहे हैं। अब इसको ना बराबर चलाते रहना है जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसको चलाना बंद बिल्कुल नहीं करना, इसे बराबर इस तरह से ही चलाते रहना है जब तक ये जो चीनी अच्छे से घुल ना जाए और इसकी एक बड़ी सी चाशनी ना बन जाए। अब देखिए इसकी जो चाशनी है ना आपको दो तार वाली चाशनी बना लेनी है। इसको बराबर इस तरह से चलाते रहना है जब तक कि इसकी जो चाशनी दो तार वाली चाशनी ना बन जाए। चाशनी चेक करने के लिए आप ना उंगली पर लगा कर देख सकते हैं, अगर आपको दो तार दिखाई दे तो समझ जाइए जो आपकी ये चाशनी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। इसके साथ ही जब चाशनी बहुत अच्छे से पक जाती है ना इस मिठाई के लिए बिल्कुल परफेक्ट होती है, तो ना जो चाशनी साइड से बर्तन पर चिपकने लगती है। जब आपकी भी चाशनी साइड से बर्तन पर चिपकने लगे तो आप भी समझ जाइए जो आपकी इस मिठाई की चाशनी ना बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है। अभी देखिए मैंने मावा लिया है, तो ये ना डेढ़ गिलास दूध का मावा है। इसके बाद ना इसे भी अच्छे से चलाते हुए इसे मिक्स कर लेना है और इसे बराबर इस तरह से ही चलाते रहना है जब तक कि जो मावा है अच्छे से चाशनी में मिक्स ना हो जाए। अब देखिए मावे को ना आपको बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। इतने अच्छे से आप इसको चलाते हुए बढ़िया से मिक्स करेंगे ना आपकी जो मिठाई है उतनी ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। अब देखिए ये काम ना आपको फटाफट से कर लेना है, क्योंकि इस टाइम ना मिठाई बहुत स्पीड से गाढ़ी होने लगती है और अगर मिठाई बर्तन में ही गाढ़ी हो जाती है तो मिठाई सेट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। अब देखिए आप जिस भी बर्तन में मिठाई को सेट करने वाले हैं ना उस बर्तन में आपको पहले से ही घी लगा कर रख लेना है। घी लगा कर अगर बर्तन में रखते हैं ना तो जो मिठाई है वो बहुत आसानी से बर्तन में से निकल जाती है और चिपकती नहीं। अब देखिए इस मिठाई को ठंडा होने से पहले ही ना आपको इसके पीस बनाकर तैयार कर लेने हैं। मतलब इसको बर्तन में से नहीं निकालना, पर इसके ना जो पीस है वो काट कर इस तरह से पहले ही तैयार कर लेने हैं। अगर आप इसको ठंडा कर लेने के बाद जब मिठाई के पीस बनाते हैं ना तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, तो इसलिए मिठाई को पूरा ठंडा नहीं करना। जब मिठाई हल्की सी सेट हो जाए ना उसके बाद ही आपको इसके पीस बनाकर तैयार कर लेने हैं। अब देखिए जो मार्केट में मिठाई मिलते हैं ना लौकी वाली, तो उसका जो कलर होता है वो बहुत ज़्यादा ग्रीन होता है, क्योंकि उनमें ना ग्रीन फूड कलर मिला जाता है। पर मैंने इस मिठाई में ना किसी तरह के फूड कलर का यूज़ नहीं किया। अगर आप चाहते हैं आपकी मिठाई भी बिल्कुल मार्केट वाले लुक की तरह बने, बिल्कुल ग्रीन कलर के बने, तो आप ना इसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर का यूज़ कर सकते हैं।
इस मिठाई को अगर आप स्टोर करके रखना चाहते हैं तो एक महीने तक ना आप इसको आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगी। इसके साथ ही आप इसको ना किसी भी विशेष अवसर पर बनाकर खा सकते हैं, व्रत में भी खा सकते हैं। अभी देखिए कितनी सुपर सॉफ्ट ये मिठाई बनी है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।